नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Himindia education YouTube channel पे। दोस्तों, Himindia education डेली आपके लिए JOB अपडेट लेके आता है। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल बटन को ऑन ज़रूर कीजिएगा, ताकि आपके पास जो daily job update है और हिमाचल से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन होती है JOB से रिलेटेड, वो आपके तक इन टाइम पहुँच सके। तो आज की जो हम लोग वैकेंसीज़ की बात करने जा रही हैं, ये डिफरेंट डिफरेंट पोस्टों की वैकेंसीज़ निकली है पीजीआई Chandigarh में। तो कौन कौन से कैंडिडेट इन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और कैसे अप्लाई करना है, इसकी चर्चा अब हम लोग इस वीडियो में करेंगे। तो सबसे पहले जो नोटिफिकेशन हमारे पास है वो वैकेंसी नोट निकाला है डिपार्टमेंट पीजीआई Chandigarh के द्वारा, जिसमें कि DATA ENGINEER की वैकेंसीज रहेगी। नंबर ऑफ पोस्ट की बात की जाए तो एक पोस्ट इसमें रहेगी। क्वालिफिकेशन इसमें रखी गई है बीटेक। ये बीटेक आपकी कंप्यूटर साइंस में हो, इंफॉर्मेशन में हो या इंफॉर्मेशन सिस्टम में हो तो आप इन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन शर्त यह है कि आपके पास तीन से चार साल का एक्सपीरियंस होना ज़रूरी रहेगा। और अगर आप एम टेक के कैंडिडेट हैं, आपकी एम टेक है कंप्यूटर साइंस में, तो कम से कम आपका दो वर्ष का एक्सपीरियंस होना चाहिए। और अगर आप पी एच डी है तो अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं भी है तो भी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसको अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है दोस्तों वो सात नवंबर रहेगी, सॉरी सात फरवरी रहेगी। सात फरवरी से पहले पहले आपको इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना होगा। और अप्लाई करने का प्रोसेस की बात करें तो सिंपली आपको अपना एक सीवी बनाना है और सीवी के साथ अपना टोटल एक्सपीरियंस वगैरह उस पर मेंशन करें और इसको इनके द्वारा बताए गए मेल आईडी पे आप यहाँ से नोट करके इनकी मेल आईडी इस पर आप अपना सीवी को मेल कर सकते हैं। लेकिन जो लास्ट डेट है इनके द्वारा बताई गई सात फरवरी, उससे पहले पहले ही आप इनको मेल करें। किसी प्रकार की फ़ीस जो आपकी इसमें नहीं लगेगी। सैलरी स्ट्रक्चर क्या रहेगा इसमें और JOB परमानेंट है या टेम्परेरी है, तो इसमें आपको बता दें हम लोग कि ये JOB जो है टेम्परेरी बेसिस पे फ़िलहाल भरी जा रही है। और सैलरी स्ट्रक्चर के बारे में इसमें अभी कुछ नहीं बताया गया, तो शायद वो at the time of recruitment ही आपको या इंटरव्यू के टाइम ही आपको बताया जाए। तो ये तो होगी DATA ENGINEER की जो सबसे पहले वैकेंसी थी। दूसरी वैकेंसी नोट की तरफ अब हम चलते हैं। दूसरी जो वैकेंसी है दोस्तों वो ADMIN ASSISTANT की वैकेंसी रहेगी, जिसमें नंबर ऑफ पोस्ट की बात की जाए तो एक इसमें पोस्ट रहेगी। ड्यूरेशन की बात की जाए तो सिक्स मंथ के लिए इसको भरा जा रहा है। क्वालिफिकेशन में आपके पास एम कॉम होनी ज़रूरी है और इसके साथ साथ आपके पास तीन वर्ष का अनुभव होना भी ज़रूरी है, जो कि आपका अकाउंट्स और एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क से रिलेटेड होना चाहिए। इसमें जो प्रेफरेंस दी जाएगी वो कैंडिडेट को दी जाएगी जिसके पास एक्सपीरियंस होगा हैंडलिंग रिसर्च प्रोजेक्ट का। और इसको अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है दोस्तों उनतीस जनवरी रखी गई है। और इसको अप्लाई करने का प्रोसेस सेम रहेगा कि आपने एक सीवी बनाना है और सीवी में अपनी सारी detail, phone number, email address के साथ अपना एक्सपीरियंस, जो भी आपके पास क्वालिफिकेशन है वो सबको आपने तैयार करके इनके द्वारा इनकी बताई गई मेल जो कि P G I M E R dot Wadhwani at the rate Gmail dot com है, इस पर आपने मेल एड्रेस पे आपको ने मेल कर देनी है।
तो ये दूसरी वैकेंसी थी हमारी। तीसरी वैकेंसी की तरफ चलते हैं। तीसरी वैकेंसी जो है हमारी स्टाफ नर्स की वैकेंसी है और ये जो वैकेंसी है दोस्तों ये भी पीजीआई में ही निकली है। अलग अलग डिपार्टमेंट है पीजीआई के अंडर, तो जो अपनी अलग अलग रिक्रूटमेंट करते हैं। तो यहाँ पे भी जो पोजीशन की बात की जाए तो नंबर ऑफ वैकेंसी एक रहेगी और आयु सीमा की बात की जाए तो कट ऑफ इसमें थर्टी ईयर्स दी गई है, यानी कि तीस वर्ष से कम आपकी आयु होनी चाहिए। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो आपके पास इसमें डिप्लोमा होना चाहिए नर्सिंग में, या फिर आपके पास जीएनएम हो, या फिर और इसके रिलेटेड कोई इक्विवेलेंट कोर्स हो, और आपकी रजिस्ट्रेशन होनी स्टेट में ज़रूरी रहेगी। और डिज़ायरेबल में इसमें जो है बीएससी नर्सिंग कैंडिडेट को रखा गया है और एक्सपीरियंस भी आपका जो डिज़ायरेबल में है वो नियोनेट्स में हो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ड्यूरेशन इसको थ्रू आउट जब तक प्रोजेक्ट चलेगा तब तक रखा जाएगा और प्रोजेक्ट जो है इनका अगस्त 2022 तक चलेगा। सैलरी की बात की जाए तो salary structure as per ICMR norms रहेंगे। और वो नॉर्म्स क्या है दोस्तों उसका हमें भी नहीं मालूम, अगर आपको पता हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स पे उसकी नोटिफिकेशन ज़रूर शेयर करें। इसमें जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट है वो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को जो इनके द्वारा एक गूगल लिंक पे का दिया गया है, इस लिंक पे क्लिक करके जो है आप इस गूगल फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और इसको जो फिल करने की लास्ट डेट है वो इकतीस जनवरी, बिल्कुल लास्ट डेट रखी गई है, इकतीस से पहले पहले आपको इस पर अप्लाई करना होगा। तो दोस्तों इसमें आपको किसी प्रकार की जो इंटरव्यू में आओगे तो टी ए डी ए जो है पीजीआई के द्वारा नहीं दिया जाएगा। और डिफरेंट डिफरेंट रिलैक्सेशन इसमें जो आयु सीमा में दी गई है विभिन्न कैटेगरीज पे एज पर जो इंडियन गवर्नमेंट रूल्स है। तो किसी प्रकार की अगर क्वेरीज है तो आप इनको मोबाइल नंबर पे या इनको ईमेल भी कर सकते हैं। तो अब चलते हैं नेक्स्ट वैकेंसी की तरफ। अगली जो वैकेंसी है हमारी वो SECRETARIAL ASSISTANT की वैकेंसी है। नंबर ऑफ पोस्ट इसमें भी एक रहेगी। क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो क्वालिफिकेशन जो रहेगी इसमें आपके पास ग्रेजुएशन साइंस में की होनी चाहिए या फिर आपके पास मास्टर होनी चाहिए आर्ट्स या कॉमर्स में, और साथ में तीन वर्ष का एक्सपीरियंस होना चाहिए जो कि आपके पास SECRETARIAL या फिर एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट प्रोफाइल का हो, रेपुटेटेड इंस्टीट्यूशन में आपका होना चाहिए या फिर गवर्नमेंट या सेमी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन का होना चाहिए। और एक्सपीरियंस प्रेफरेंस उसको दी जाएगी जिसका एक्सपीरियंस जो है मैनेजिंग फाइनेंशियल अकाउंट्स का होगा। तो इसमें जो आयु सीमा मैक्सिमम रखी गई है वो सिक्सटी फाइव ईयर्स रखी गई है। सैलरी स्ट्रक्चर की बात की जाए तो इसमें thirty thousand per month salary दी जाएगी और इसके अलावा किसी प्रकार का एच आर ए इसमें नहीं दिया जाएगा। और लास्ट डेट इस पोस्ट के लिए अप्लाई करने की जो है वो दस फरवरी रखी गई है। और इसको अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो सिंपली आप इसमें भी एक अपना रिज्यूम बनाएंगे, सीवी बनाएंगे यानी कि, और इनके द्वारा बताए गए मेल आईडी पे आप इसको पोस्ट कर देंगे, सेंड कर देंगे। लास्ट करने की जो डेट होगी सेंड करने की वो दस फरवरी होगी। एक सिंगल pdf बनाएंगे आप जो कि पाँच एम बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, जिसमें कि आप अपना सीवी की डिटेल रखेंगे, एक्सपीरियंस रखेंगे, स्कैन कॉपी अटैच करेंगे, government ID proof, Aadhaar card वगैरह की डेट ऑफ बर्थ यानी कि matric certificate, plus two certificate और जो भी आपके पास है सभी डॉक्यूमेंट को अटैच करके आप एक pdf बनाएंगे। उसमें आप अपना सीवी भी मेंशन करेंगे और इसके साथ लास्ट में आप ये अंडरटेकिंग देंगे, ये वर्ड्स लिखेंगे और फिर आप उसको सेंड करेंगे।
तो दोस्तों, इसमें भी अगर आपको किसी प्रकार की क्वेरीज है तो इनके द्वारा एक मेल आईडी दी गई है, आप इस मेल पे आप इनको मेल करके क्वेरीज भी सॉर्ट आउट कर सकते हैं, या फिर नीचे यहाँ इनके द्वारा कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया गया, आप उस पर भी कॉल करके अपनी क्वेरीज को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमारे पास इतने ही JOB अपडेट हैं, कुछ और वीडियो हम लोग आपके पास फिर लेके आएंगे। तब तक आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें, बेल बटन को ऑन रखें। Thank you for watching Himindia education.